आज मैं आपके लिए कम बहनत में सुपर टेस्टी हेल्दी असा नए तरीके का चटपट बन जाने वाला नाश्टी के लिए से पिले करके आई हूँ जिसे हम ब्रेट से बनाएंगे आप इसे फटफट घर में पड़ी चीजों से सुवा शाम के भूक में बना सकते हैं तो यहां में देखे तो 70 ग्राम बेशन अब इसमें डालिए वन फोर्थ कप चार चमच मैदा या फिर सूजी यहां पर मैं सूजी का इस्तेमाल कर रहे हूं चार चमच दो चमच दही स्वात अनुसार नमक नमक हलका ही डाले एक चुथा चुटी चमच काली मर्च बाडर अब चमच या विसकर से इस तरीके से मिलाएं इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इस तरीके से मिक्स करेंगे एक बार में ज्यादा पानी डालने से लंब सा जाएगा तो स्मूध सा बैटर बन चुका है थोड़ा सौध पानी डालिए तो मैं आपको एक पर से लेके दिखा देते हूं अब हम 10 मिट लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि सूजी पेशन फूल जाए तो 10 मिट हो चुका है अब यहां पर मैंने थोड़ी सी सबजी के इस्तेमाल किया है आधा गाजर कद्दू कस किया हुआ यानि एक टेबल स्पून एक टेबल स्पून ब चिली फ्लेक अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च ना डाले अच्छे सी मिला ले एक चमच और पानी डालिये मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है टोटल मैंने आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है यानि 120 एमिल पानी अब मैं आपको एक बार की दिखा कुछ में इस्तेमाल कर सकते हैं तो चाओ के नोग से हम ब्रेट को धीरे धीरे से स्क्वार में कट कर लेते हैं पहत असानी से कच चाएगा । तरीके से CUTE AWAY BREED की PIEC को हम इसी तरीके से इसमें सेट करके रखेंगे ताकि उसी तरीके से सारे BREED को हम काट लेते हैं अब हम तबा चाढ़ाते हैं इस नाश्ते को मैं घी में बना रही हूं आप चाहें तो आयल या फिर बटर का स्तमाल कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने एक तवा चड़ाया है उसमें थोड़ा सा घी डाल दीजे और चारो तरफ फैला लीजे तवा हलका गरम होना चाहिए फ्लेम लो कर दे अब हम कटेवे ब्रेट को इस तरीके से रखेंगे एक बार बैटर को मिला लीजे और चमज से हम सेंटर पे डालेंगे इस तरीके से और यह जो कटावा ब्रेट का पीस है इसके उपर रख करके हलके हाथ से प्रेस कर दीजे बिल्कुल धीमी आज पर दो मिनिट तक इसी तरीकी से पकने दे हलका सा घी हम दूसरी तरव पर लगा देते हैं और दो मिनिट के बाद इस तरीकी के स्पैचुला से धीरे से हम उठाएंगे और एक छटके में पलट तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है कितना जादा क्रिस्प बना है मैं आपको आवाज सुनाती हूँ तो यह ऐसा चटपट बनने वाला हेल्दी नाश्ता है जिसे आप ब्रेकपास्क में बना सकते हैं कडाकी के ठंड पढ़ रही है तो शाम को भी बनाएके फटफट खा सकते हैं बच्चों को बहुत जादा पसंद आएगा और आपको भी बनाना बहुत असान हो जाएगा तो पीछे से एक मिनट तक सेक लिया है टोटल आपको ढ़ाई से तीन मिनट का बस टाइम रगने वाला है तो मैं आपको लटके दिखाती हूँ तो बहुत ही क्रिस्प है और अंदर तक अच्छे से बेशन कुख हुआ है आपको कहीं से कची कची नहीं लगेगी बस फ्लेम को शुरू से लिके आखिर तक लो रखिएगा और तवा का टेमरेचर बिल्कुल कम होना चाहिए अब मैं आपको एक दुसरे तरीके से बना करके दिखाती हूँ तो सेकंड तरीके में आप चाहिए तो थोड़ा सा आमोल चीज ग्रेट कर सकते है बच्चे बड़े खुश हो जाएंगे टेस्ट भी बढ़ जाएगा देखिए बस इतना सा और इसके उपर ब्रेट के स्लाइस को रख दीचे और हलकी हाथ से दाब ले और धीरे से उलट ले तो लिचे ये भी तयार है तो मैं आपको एक बड़ पीछे से दिखा लेते हूँ देखिए लेजे दोस्तों तयार है बहुत ही जादा टेस्टी नए तरीके का ब्रेट टोस्ट आप जरूर बनाए और आपने देखा इसे बनाना कितना असान है तो मैंने बस तीन टोस्ट बनाया है इतनी कौंटिटी में आपके 7-8 टोस्ट बन चाएंगे तो मैं आपको काट के दिखाती हूँ तो आप अंदर से देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से पका है, तो मैंने इस तरीके से सर्फ किया है, आप टेमेटो केचिप के साथ खा सकते हैं, तो आपको कैसा लगा, नए तरीके का सार, मज़ेदार, टोस्ट की रेसिपी जरूर बताईएगा, तो विडियो अच्छी